हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम बात कर रहे हैं Haryana CHO के पेपर के बारे में और इस पेपर से हम 75 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। बाकी जो रिमेनिंग हमारे 25 क्वेश्चन रह गए हैं उन्हीं को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। फ्रेंड्स आप सभी को फिर से बता देते हैं, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाना, जहाँ पे डेली आठ बजे टेस्ट सीरीज होती है, उसका आप फ्री ऑफ कॉस्ट फ़ायदा उठा सकते हैं। हमारा टेलीग्राम ग्रुप आपको मिलेगा Nursing Challengers नेम से। Nursing Challengers नेम से आपको टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा। वहाँ पे हर एक ही वैकेंसी के अपडेट, हर एक वैकेंसी के अपडेट से रिलेटेड जो भी पीडीएफ होती है वो आपको सब कुछ वहीं पे मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा इस पेपर को कंप्लीट कर लेते हैं आज। पहला क्वेश्चन है इसके अंदर 76 नंबर क्वेश्चन है, which of the following is not to be discarded in the yellow BMW bin. जो येलो कलर का बीएमडब्ल्यू बिन आता है उसके अंदर किसको डिस्कार्ड नहीं किया जाता है? बेटा जी किसको डिस्कार्ड नहीं किया जाता है ये पूछा गया है। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन डी। ऑप्शन डी आपको करेक्ट आंसर करना था। जो यूज्ड ग्लव्स है उनको इसके अंदर डिस्कार्ड नहीं किया जाता है। Mask, shoes cover and cap तीनों को येलो बिन के अंदर डिस्कार्ड कर सकते हैं, लेकिन ये यूज्ड ग्लव्स को कभी भी इसके अंदर डिस्कार्ड नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which statement is true regarding hand hygiene. Hand hygiene को लेकर निम्नलिखित में से कौन सा एक स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ट्रू है, बिल्कुल सही है। तो आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था option C, hand sanitizer can be used for hand hygiene before delivering baby. आप जा रहे हो बेबी की डिलीवरी करवाने के लिए, तो डिलीवरी करवाने से पहले, डिलीवरी करवाने आप जा रहे हो उससे पहले आपको क्या करना है, हैंड हाइजीन मेंटेन करनी है। हैंड हाइजीन आपको मेंटेन करनी है हैंड सैनिटाइजर से। हैंड सैनिटाइजर से आपको अपने हाथों को साफ करना है। बेटा जी डिलीवरी करने से पहले, डिलीवरी करवाने से पहले आपको ये काम कर लेना है। ये क्या है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, used cotton balls and gauze piece should be discarded in which colour BMW bins. जो भी कॉटन बॉल्स होती है, कौन सी वाली यूज, ये यूज की भी कॉटन बॉल्स है और गॉज पीस है, तो इनको कौन से कलर के बीएमडब्ल्यू बिन्स के अंदर डिस्कार्ड करेंगे? तो बेटा जी आपको करेक्ट आंसर करना है option B, yellow. Yellow colour के बैग के अंदर इनको डालेंगे। और आपने पढ़ा भी होगा ह्यूमन बॉडी के जो भी पार्ट्स होते हैं, जो भी फ्लूइड्स होते हैं ह्यूमन बॉडी के, और जो भी जैसे प्लेसेंटा वगैरह है, और जो भी पार्ट्स हैं ह्यूमन बॉडी टिश्यूज सेल्स जो भी है, सब कुछ किस में डालते हैं, येलो कलर के अंदर। तो बेटा जी जो गॉज पीस होगी, जो कॉटन बॉल्स होगी, वो किस में होगी, बॉडी के फ्लूइड से कांटेक्ट में होगी। बॉडी फ्लूइड से मतलब सनी हुई होगी, इसलिए इनको किस में डालना है, येलो बैग के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, for processing of used instruments following is true. Used instruments का आपको क्या करना है आगे, इसके रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो बेटा जी आपको करेक्ट आंसर करना था option A, dirty instruments should be placed separately in a tray. जो भी डर्टी इंस्ट्रूमेंट है, जो भी गंदे हुए इंस्ट्रूमेंट है, जो भी एक बार काम में ले लिया आपने इंस्ट्रूमेंट्स को, उनको सेपरेटली आपको ट्रे के अंदर रख देना है। And dried blood can be washed later, और उनके ऊपर जो भी ब्लड वगैरह लगा हुआ है उनको आपको बाद में साफ करना है। ऐसा नहीं है कि एक बार आपने काम में ले लिया इंस्ट्रूमेंट, उसको पोंछ लिया, ये लो दोबारा इसको ले लो, ऐसा नहीं करना है। इससे क्या होगा, पेशेंट को इन्फेक्शन भी हो सकता है और पेशेंट की जान भी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, When should you use alcohol based hand rub या फिर सैनिटाइजर। जो अल्कोहल बेस्ड अभी सैनिटाइजर चल रहे हैं, हैंड रब चल रहे हैं, उनका यूज तुम कब करोगे? बेटा जी आप सी एच ओ बन रहे हैं तो आपको कब करना है सैनिटाइजर का यूज, पहले आपको ये भी बताना है सी एच ओ बनने से पहले। तो बेटा जी आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर करना है option B, before a sterile procedure. जब आप स्टेराइल प्रोसीजर करने जा रहे हो तो उससे पहले आपको हैंड रब करने हैं, सैनिटाइजर आपको यूज लेना है। बाकी आप तीनों कंडीशन में सैनिटाइजर यूज करो या ना करो कोई मतलब नहीं है। देखिए after touching the bodily fluid, आप बॉडीली फ्लूइड को टच करते हो उसके बाद में सैनिटाइज नहीं करना है। उसके बाद में तो जैसे कंप्लीट प्रोसीजर हो जाता है, मतलब जो भी प्रोसीजर कर रहे हो आप वो प्रोसीजर जैसे कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको हैंड सैनिटाइज करने हैं। When hands are visibly dirty, मतलब आपको जब अपने हाथ है, जो आपको अपने हाथ है वो डर्टी आपको दिखाई दे रहे हैं उस टाइम आपको करना है, तो ऐसा आपको उस टाइम भी नहीं करना है। आपको when hands are visibly clean, जब आपके हाथ बिल्कुल आपको साफ सुथरे दिखाई दे रहे हैं उस टाइम आपको जो है सैनिटाइज करना है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। जब आप स्टेराइल प्रोसीजर करने जा रहे हो तो उससे पहले आपको हैंड सैनिटाइजर करना ही करना है। बाकी जो तीन कंडीशन दी गई है तीनों में अगर आप हैंड सैनिटाइज करते हो तो भी ठीक है, अगर आप नहीं करते हो तो भी ठीक है, लेकिन स्टेराइल प्रोसीजर से पहले तो आपको हैंड सैनिटाइज करना ही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what personal protective equipment should you while wear while attending a birth. जब आप जब आप डिलीवरी करवाने जा रहे हो, जब आप बर्थ अटेंड करने जा रहे हो तो उस टाइम आपको कौन कौन से PPE personal protective equipment पहनने हैं। तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option A, clean apron, gloves, eye wear, cap, mask and closed footwear. ये सारे के सारे आपको पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट आपको पहन लेने हैं जब आप डिलीवरी करवाने जा रहे हो उससे पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which vaccine should all health workers have. ये कौन सी वैक्सीन है जो सभी हेल्थ वर्कर्स को आप दे सकते हो? तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है ऑप्शन बी। यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन दिए गए हैं, hepatitis A, H I V and polio, लेकिन आपको करेक्ट आंसर क्या करना है, हेपेटाइटिस बी। जो हेपेटाइटिस बी वैक्सीन है वह आप ऑल हेल्थ वर्कर्स को प्रोवाइड करवा सकते हो, एडमिनिस्टर करवा सकते हो। क्योंकि क्योंकि जो भी आप इंजेक्शन वगैरह लगाते हो, इंजेक्शन के बाद में जो है प्रिक हो सकता है। जो भी हेल्थ वर्कर्स होते हैं उनको प्रिक हो सकती है। वो जो इंजेक्शन आपने लगाया है, वो जो आपने इंजेक्शन यूज लिया है उससे प्रिक होने की वजह से हेपेटाइटिस बी होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसलिए आप ऑल ओवर हेल्थ वर्कर्स को आप हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन लगा सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how is it recommended to dry hands after hand wash. जब आपने हाथ वगैरह आपने धो लिए, अपने हाथों को वॉश कर लिया, उसके बाद कैसे आपको सुखाना है ये भी आपको पूछा गया है। कैसे सुखाओगे भाई? आप कुछ लोग तो बोलेंगे कि चलो मैं तो अपने हाथों को जो है अपने कपड़ों के पूछ लूँगा, ऐसा नहीं करना है। अपने कपड़ों के भी नहीं पूछना है अपने हाथों को। जब आप हैंड वॉश कर लेते हो उसके बाद कैसे आपको ड्राई करना है, आपको करना है एयर ड्राई, हवा में आपको सुखाना है, या फिर आप यूज़ कर सकते हो स्टरलाइज्ड पेपर या टॉवेल, उससे आपके अपने हाथों को सुखाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where Where should be sterile items be placed, जो भी स्टेराइल आइटम्स होते हैं उनको आप कहाँ पे रखोगे? तो बेटा जी आपको यहाँ पे क्या करना है, all of the above, option D आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा। इन ए क्लोज्ड कैबिनेट के अंदर आप रख सकते हो, in a shelf in a labour room so they are easily accessible, आप लेबर रूम के अंदर रख सकते हो जहाँ से इजीली आप उनको काम में ले सको। Next, open and placed on delivery trolley ready to be used when required. बेटा जी जो डिलीवरी ट्रॉली होती है उसके अंदर भी आप रख सकते हो, लेकिन कब, जब उनकी ज़रूरत हो। ऐसा नहीं है ज़रूरत है ही नहीं और आप उस ट्रॉली डिलीवरी ट्रॉली के अंदर आप रख के उधर इधर उधर उन स्टेराइल आइटम्स को आप घुमा रहे हो, तो वो तो क्या हो रहे हैं, कंटामिनेटेड हो रहे हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, जब ज़रूरत हो तभी आपको डिलीवरी ट्रॉली के अंदर आपको रखना है। तो ऑल ऑफ द अबव आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the principle of primary health care are, जो पीएचसी है प्राइमरी हेल्थ केयर है उसका प्रिंसिपल, उसके कौन कौन से प्रिंसिपल है? तो बेटा जी आपको यहाँ पर भी all of the above correct answer करना है। बेटा जी जो पीएचसी है प्राइमरी हेल्थ केयर है उसके कौन कौन से प्रिंसिपल है, accessibility, health promotion, public participation, सारे के सारे क्या है पार्टिसिपेशन, ये जो सब है ना जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं तीनों, ये क्या है, ये क्या है प्रिंसिपल है बेटा जी, प्राइमरी हेल्थ केयर की क्या है प्रिंसिपल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, health is a state of complete, health की डेफिनेशन पूछी गई है। हेल्थ एक ऐसी स्टेट है जिसमें कंप्लीट क्या होना चाहिए, फिजिकली वेलबींग होना चाहिए, मेंटली वेलबींग होना चाहिए एंड सोशली वेलबींग होना चाहिए, तभी वो हेल्दी माना जाता है। यहाँ पे आपको all of the above correct answer करना था। तो बेटा जी हेल्थ की डेफिनेशन आपको यहाँ से पूछी गई है, health is a state of physically wellbeing, mentally wellbeing and socially wellbeing. Next question देखिए, how many types of copper IUCD are available under national programme, कितने टाइप की कॉपर आईयूसीडी अवेलेबल है अंडर नेशनल प्रोग्राम? तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ऑप्शन बी, दो प्रकार की, टू टाइप की कॉपर आईयूसीडी अवेलेबल है under national programme. All of the above जिन्होंने किया है उनका आंसर गलत हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीपीआईयूसीडी, जो पीपीआईयूसीडी है वो कब प्लेस की जाती है, कौन सी कंडीशन में या किस कंडीशन में पीपीआईयूसीडी आप प्लेस कर सकते हो? तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option A, immediately following the delivery of the placenta. अगर यहाँ पे जो ऑप्शन बी है उसकी जगह फॉर सेवेंटी टू आवर्स की जगह अगर फोर्टी एट आवर्स लिखा होता तो फिर आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर होगा ऑप्शन बी। अगर फोर्टी एट आवर होता तो, ऐसा नहीं है कि आप सेवेंटी टू आवर्स को आप करेक्ट करके आए हो, आपका आंसर गलत हो गया। यहाँ पे ना तो आपको ऑल ऑफ the above करना था, ना ही आपको सेवन डे करना था, ना ही आपको सेवेंटी टू आवर्स करना था। यहाँ पे आपको ऑप्शन ए करेक्ट आंसर करना था। अगर आपके यहाँ पे अगर फोर्टी एट आवर पूछा जाता तो फिर आपको आंसर करना होता forty eight hours, within forty eight hours. Next question देखिए, copper IUCD तीन सौ अस्सी A is effective up of, जो कॉपर टी आती है तीन सौ अस्सी ए ब्रांड की, तीन सौ अस्सी ए ब्रांड की ये कितने दिन तक काम करती है, कितने दिन तक इफेक्टिव होती है? बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था option B, ten years from the day of insertion. जब आप कॉपर टी तीन सौ अस्सी ए किसी वुमेन को लगाते हो, किसी महिला को लगाते हो, तो वो दस साल तक काम करते हैं। दस साल तक आपको कोई भी आईयूसीडी लगवाने की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत ही लंबे टाइम तक ये वर्क करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, expiry date on the IUCD package refers to. जो एक्सपायरी डेट आती है आईयूसीडी पैकेज की वो किसको इंडिकेट करती है, किसको रेफर करती है? तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option A, the shelf life of the sterility of the package. जो आपका पैकेज है उसकी स्टेरिलिटी की जो सेल्फ लाइफ है उसको इंडिकेट करती है, उसको रेफर करती है expiry date on the IUCD package. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, In an outbreak of cholera in a village of 2000 population, 20 cases have occurred and 5 cases died. Case fatality rate is. बेटा जी आपको यहाँ पे पूछा गया कैस फैटलिटी रेट। एक गांव है, गांव क्योंकि सब सेंटर कहाँ पे बनाए गए हैं, गाँव के अंदर। सीएचओ कहाँ पे बिठाएंगे, गाँव के अंदर। तो बेटा जी आपको पूछा गया है एक कोलेरा की जो डिजीज कंडीशन है वो आउटब्रेक हो रही है, 2000 का पॉपुलेशन का क्या है, गाँव है, जिसके अंदर 20 केस अभी फाइंड आउट हुए हैं और 5 डेथ भी हो चुकी है। किसकी वजह से बेटा जी, कोलेरा की वजह से। अब आपको पूछा गया कैश फैटिलिटी रेट कितनी होगी, कैश फैटिलिटी रेट आपको पूछी गई है। तो बेटा जी आपको क्या करना है, आपको पहले जो भी मरे हैं उनको ऊपर ले आइए और जो जितने केस आए हैं उनको नीचे ले जाइए और साथ ही आप इनको इंटू कर दीजिए हंड्रेड से। कितने से, हंड्रेड से, जीरो से जीरो, दो से दस, कितने बच गए, पाँच। तो आप जैसे ही पाँच इंटू पाँच करेंगे तो कितने आ जाएंगे आपके पास, ट्वेंटी फाइव। देखिए ऑप्शन है या नहीं है, ऑप्शन देखिए बी ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था। आपको ऑप्शन डी भी दिया गया था कि बच्चे कंफ्यूज हो गए जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव कर दे, आपको वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना था, बिल्कुल सीधा सा सवाल है, आपको वहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ट्वेंटी फाइव परसेंट। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the dimension of wellness are. बेटा जी क्वेश्चन वही है जो आपने पढ़ा है, ये सिर्फ लिखने का तरीका थोड़ा सा चेंज है। यहाँ पे हेल्थ की जगह लिखा है, यहाँ पे हेल्थ की जगह लिखा है वेलनेस। क्या लिखा है बेटा जी, वेलनेस। देखिए डायमेंशन ऑफ वेलनेस आर, जो हेल्थ के डायमेंशन वही आपको बताने थे, यहाँ पर भी वही बताने हैं आपको। हेल्थ के डायमेंशन बताने या वेलनेस के डायमेंशन आपको बताने हैं। तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था ऑल ऑफ the above. देखिए फिजिकल एंड इमोशनल ये भी डायमेंशन है, इन्वायरमेंटल एंड सोशल ये भी डायमेंशन है, स्पिरिचुअल एंड इंटेलेक्चुअल ये भी क्या है, हेल्थ के डायमेंशन है। तो ये सारे के सारे क्या है, डायमेंशन है, किसके, हेल्थ के या वेलनेस के। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है वेलनेस से, आपको वेलनेस और हेल्थ दोनों का मतलब एक ही होता है। अब आगे कभी भी क्वेश्चन पूछे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिर से कोविड नाइन्टीन से आया है। COVID nineteen is caused by infection with the virus strain. जो कोविड नाइन्टीन भी फैल रहा है, जो कोविड नाइन्टीन भी फैल रहा है, उसमें जो कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस जो अभी फैल रहा है उसकी कौन सी स्ट्रेन इन्फेक् इन्फेक्शन कॉज कर रही है, आपको पूछा गया कौन सी स्ट्रेन, कौन सी वायरस की स्ट्रेन है जो अभी इन्फेक्शन कॉज कर रही है। बेटा जी तीन से चार बार क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है। सार्स कोव टू पहले भी ऊपर दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, उनमें अलग अलग साफ साफ लिखा था सोर्स जो सार्स को कोव टू है उसकी म्यूटेशन और जो वेरिएंट है वो कौन सा है वो भी पूछा गया था, वो भी मैंने आपको बताया। और सार्स कोव टू से एक और क्वेश्चन और पूछा गया था, आप ऊपर से देख लेना प्रीवियस पार्ट के अंदर। बेटा जी यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर करना था सार्स कोव टू, जो कोविड नाइन्टीन वैक्स, जो कोविड नाइन्टीन अभी चल रहा है उसके अंदर वायरस की कौन सी स्ट्रेन है, SARS CoV two. Next question देखिए, as a thumb rule in any given month approximately how many antenatal cases should be the report should be the record. बेटा जी जो थंब रूल है उसके अकॉर्डिंग एक महीने में आपको कितने एंटीनेटल केसेस रिकॉर्ड करने हैं। बेटा जी आप क्या बन रहे हो, सी एच ओ। तो ऐसा तो है नहीं कि सी एच ओ बना दिया तो आप वहाँ पे बैठ जाओगे, बैठ तो जाओगे, मेरे को भी पता आप वहाँ पे बैठ भी जाओगे और आपको काम तो करना ही पड़ेगा। ऐसा तो है नहीं वहाँ पे बैठ गए तो आपको काम नहीं करना पड़ेगा, काम आपको करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे पूछा गया आप सी एच ओ बन गए हैं, अब बताइए थंब रूल के अकॉर्डिंग एक महीने में आप कितने एंटीनेटल केसेज रिकॉर्ड करेंगे। तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना option A, fifty percent of the number of pregnancies estimated, इतने आपको रिकॉर्ड करने ही करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, estimated number of pregnancies in a year with birth rate 25 in a population of 5000 under the sub centre will be. आपको कहाँ पे बना रहे हैं सी एच ओ, सी एच ओ आपको बना रहे हैं सब सेंटर पे, गाँव के अंदर आपको लगाए जा रहे हैं। तो बेटा जी आपको पूछी गई है नंबर ऑफ प्रेगनेंसीज, जो एस्टिमेटेड नंबर ऑफ प्रेगनेंसीज है वो आपको बताई गई है पाँच हज़ार की पॉपुलेशन है, उसके अंदर बर्थ रेट आपको दे रखी है पच्चीस, कितनी है पच्चीस बर्थ रेट है, पाँच हज़ार की पॉपुलेशन है। तो आप बताइए कितनी प्रेगनेंसीज कंसीव होगी एक साल के अंदर। तो बेटा जी आपको कुछ नहीं करना था, आपको करना था ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव, कितना करना था ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव, कितने आ जाते हैं वन ट्वेंटी फाइव, यानी कि एक सौ पच्चीस प्रेगनेंसीज एक साल के अंदर, इतने प्रेगनेंसीज आपको देखने को मिलेगी पाँच हज़ार की पॉपुलेशन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what do you mean of या what do you mean by A E F I. बेटा जी A E F I full form वाले तीन से दो तीन क्वेश्चन यहाँ पर भी पूछे गए हैं, तीन चार क्वेश्चन यहाँ पर भी पूछे गए हैं और एम पी सी एच में भी पूछे जाएंगे। बेटा जी आप याद कर लेना ए ई एफ आई का मतलब क्या होता है। ए ई एफ आई का मतलब होता है adverse events following immunization, adverse events following immunization. Next question देखिए, Who is the union minister of sorry who is the union health minister of government of India. अभी भारत के वर्तमान में कौन स्वास्थ्य मंत्री है बेटा जी? कौन है? हर्षवर्धन, डॉक्टर हर्षवर्धन क्या है अभी भारत के स्वास्थ्य मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the obstetric formula of a woman who is presently pregnant with twin pregnancy is pregnant for the fourth time and had previous two live birth and one abortion. बेटा जी आपने पढ़ा होगा गटपाल, कौन सा? गटपाल, G A T P A L, ये आपने पढ़ा होगा। इसी फॉर्मूले से आपको यहाँ पे कैलकुलेशन बतानी थी। बेटा जी क्या क्या हो रखा है देखिए, ट्विन प्रेगनेंसी अभी क्या है, प्रेग्नेंट है ट्विन प्रेगनेंसी के साथ, कितनी बार प्रेग्नेंट हो चुकी है? चार बार, तो ग्रेविडा कितनी आ गई? चार। आगे देखिए प्रीवियस टू लाइव बर्थ, तो पैरा कितनी आ गई? दो, ये क्या हो गई? दो पैरा हो गई। एक अबॉर्शन, तो अबॉर्शन क्या हो गया? ए, यानी कि G four P two A one. देखिए कहाँ पे है G two, G four P two A one, option D, option D आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, pentavalent vaccine protects against which all disease. जो पेंटावेलेंट वैक्सीन है वो कौन कौन सी डिजीज से प्रोटेक्ट करती है? तो बेटा जी आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना है option B, diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B and haemophilus influenza type B. जो पेंटावेलेंट वैक्सीन है उसके अंदर पांच वैक्सीन को इंक्लूड किया गया है, पांच डिजीज कंडीशन को एक साथ ट्रीट करने के लिए पेंटावेलेंट वैक्सीन बनाई गई है। कौन कौन सी डिजीज कंडीशन है? Diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B and influenza, जो हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी है, इन सभी डिजीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए एक साथ इनको प्रोटेक्ट करने के लिए पेंटावेलेंट वैक्सीन बनाई गई है। तो इसके अंदर कौन कौन सी इंक्लूड की गई है आपको पता चल गया है, अब आपका आंसर गलत नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आज के इस सेशन का, बेटा जी आज कंप्लीट पेपर हो जाएगा Haryana CHO का। इसके बाद आपको मिलेगी C H N golden key points. और क्वेश्चन देखिए लास्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे सिर्फ नाम चेंज किया गया है। Which of the drug of choice for controlling eclamptic fits, क्या पूछा है? इक्लेम्प्टिक फिट्स, आपने पढ़ा होगा इक्लेम्पसिया। बेटा जी इक्लेम्पसिया आपने पढ़ा है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी बताने में। तो बेटा जी यहाँ पे पूछा गया है इक्लेम्प्टिक फिट्स के लिए कौन सी ड्रग ऑफ चॉइस है। अगर आपने इक्लेम्पसिया पढ़ा है और इक्लेम्पसिया की आपने अगर ड्रग ऑफ चॉइस पढ़ी है तो आपको करेक्ट आंसर पता होगा। आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर करना था option C, injection magnesium sulphate. बेटा जी मैंने आपको golden key points के अंदर भी बताया है, एम जी एस ओ फोर के साइड इफेक्ट्स भी बताए हैं, कहाँ पे यूज ली जाती है ये भी बताया है, कितनी डोज होती है वो भी बताया है, और क्या जो एम जी एस ओ फोर है उसकी एंटीडोट, एंटीडोट के बारे में भी मैंने बताया है। करीबन आठ से दस एंटीडोट प्रीवियस जो golden key points हुई है हमारी उनके अंदर मैंने आपको बताया। तो बेटा जी आप कंप्लीट golden key points को जरूर देख लेना और इस पेपर को भी कंप्लीट जरूर देख लेना। दोस्तों फिर मिलेंगे C H N golden key points के साथ। C H N golden key points हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा जिसमें हंड्रेड आपको golden key points मिलेगी। दो पार्ट के अंदर हम कंप्लीट इन golden key points को देखेंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी स्टडी अपनी कर सके। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.